दोस्तों जادू देखना तो हरको ही पसंद करता है लेकिन कई बार हमारे मन में सवाल ये ओठ जाता है कि क्या ये मैजिक सच में मैजिक है या फिर महज हाद की सफाई यदि आप इस सवाल का जवाब चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को अनतक जरूर देखना क्योंकि आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको magicians की हैरान कर देने वाली कुछ ऐसी हकीकतों से रूबरू करवाएंगे जिसके बारे में जानकर आप हैरान जरूर हो जाओगे लेकिन दोस्तों आगे वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको भी जादू देखना पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें कटिंग इन हाफ दोस्तों केविन जेम्स अमेरिका के एक बेहतरीन जादूगर है उनका सबसे मशूर जादू है एक आदमी को बीच में से काट कर उसे वापस जोड़ देना जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं इस आक्ट में केविन एक सरजन के कॉस्ट्यूम में है केविन अपनी असिस्टेंट को बीच में से पूरा काट देते हैं लेकिन वो फिर भी जिन्दा है उसके हाथ अभी भी हिल रहे होते हैं यह असिस्टेंट पूरी तरह कट चुका है यह दिखाने के लिए केविन उस असिस्टेंट और टेबल के बीच में से हाथ भी निकाल कर दिखा देते हैं और कुछी देर में केविन अपने special tool का इस्तेमाल करके उसे वापस जोड देते हैं और वो असिस्टेंट चलने और कूदने लगता है दोस्तों ये जादू देखने में सच में हैरान कर देने वाला है आप सोच ले होंगे कि आखर केविन ने ये कमाल का जादू कैसे किया कि उसने सच में उस इंसान को काटा था और फिर से जोड दिया तो दोस्तों आपकी जनकारी के लिए बताने कि नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि जिससा कि आपको पता है हर जादू के पीछे एक ट्रिक होती है और ऐसी ही एक ट्रिक इस जादू के पीछे भी थी जिसमें जो असिस्टेंट दिखाया गया है वो एक टोर्सो है टोर्सो यानि कि कमर के उपर का हिस्सा ये एक इंसान है जिसके कमर का निचला हिस्षा नहीं है जब केविन ने असिस्टेंट को काटा तो टोर्सो उस टेबल पर गिर जाता है जैसे उसे बीच में से काट दिया गया हो और फिर उसे एक दूसरे टेबल पर रखकर साथ ही उसके पास नकली पैर रख दिये जाते हैं तब केविन अपना स्पेशल टूल निकालने लगते हैं और उस टोर्सो को अंदर ले जाया जाता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि उस कटे हुए इंसान को परदे के पीछे ले जाकर फिर से बाहर क्यों लाया जाता है जो भी करना है वो तो सामने भी कर सकते थे ना क्योंकि इस पर उस टेबल पर एक असली आदमी होता है नकी टोर्सो वो आदमी इस तरह बैठा होता है जैसे वही कटा इंसान पहले वाला आदमी हो और मुँपर मास्क होने के कारएं उन दोनों में हमें फर्क समझ नहीं आता फिर केविन उस असिस्टेंट को स्पेशल टूल से ठीक करने की आक्टिंग करते हैं और वो आदमी खड़ा होकर चलने कूदने लगता है और इसे देखकर हम चौंक जाते हैं The Vanishing Track Chris Angel ने अपना ये जादू दिखाये था जिसे देखकर काफी लोग दंग रह गये थे इस ट्रिक में Chris गयब होने का जादू दिखाते हैं Chris बाल्टी और बास्केट के उपर रखे लकड़ी के पट्टे पर खड़े हो जाते हैं उनके दोनों हाथों पर रसी बंदियों होती है और फिर एक कपड़ा उनके सामने लाया जाता है जिसके पीछे जाते ही Chris कुछ ही सेकेंड में गयब हो जाते हैं तो देखते ही देखते वो गयब कैसे हो गए उनके पास गयब होने की अद्भुत शक्ती है या कुछ और तो हम आपको बताएंगे कि Chris असल में ये ट्रिक कैसे कर रहे थे ज़र आप ध्यान से देखिए कि Chris के पीछे खड़े आदमी की परचाई आपको सामने की तरफ दिखाई देगी लेकिन जैसे Chris गयब होते हैं और कपड़ा हटा दिया जाता है तो उसके पीछे खड़े आदमी की परचाई हमें नजर नहीं आ रही ध्यान से देखिए तो आखिर ऐसा कैसे हो सकता है मतलब कुछ तो गडबर जरूर है वो इसलिए कि बल्टी और बसकेट के बीज की जो जगा है वो खाली जगा नहीं बलकि एक स्क्रीन है जिस पर हमें पहले से ही recorded वीडियो दिखाय जा रहा है जिसमें पीछे खड़े इंसान के पैर पहले से ही recorded है और जब स्क्रीन के लिए recording की गई थी तब उस पीछे खड़े इंसान के परचाई पीछे की तरफ थी लेकिन जब जादू चल रहा है तब परचाई सामने की तरफ है उपर चटते वक्त हमें Chris का पैर दिखाई देता है तो आप कहेंगे ये कैसे दिखाई दिया ऐसा इसलिए क्योंकि वो एक recorded वीडियो है ना कि Chris के असल पैर लेकिन उसे बहुत practice किया गया है और एक जसा बना दिया गया है तो हमें उन दोनों में difference नजर नहीं आता जैसे ही Chris उपर चटकर कपड़े के पीछे चले जाते हैं तो वो जल्दी से अपने हाथों को छोड़कर नीचे जाते हैं और पीच में स्क्रीन होने की वज़ा से वो वहीं छुपे रहते हैं और हमें दिखाई नहीं देते और हमें लगता है कि वो गायब हो गए तक होते हैं जिने अगर संभाल कर और साबधानी से इस्तेमाल नहीं किया गया तो काफी चोट लग सकते हैं दुरघट ना हो सकते हैं लेकिन जपान के एक जादोगर टेमपा रेजर ब्लेड से ऐसा जादो दिखाते हैं जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे टेमपा सबसे पहले जजर्जर्ज को एक असली ब्लेड देते हैं थाकि वो चेक करके बता सकें कि ये ब्लेड असली है जब जजर्जर्जर्ज चेक करके बताते हैं कि ब्लेड असली है फिर टेमपा वो ब्लेड अपने मुह में डालते और निगल लेते हैं ऐसे ही टेमपा के पास और कई सारे blade हैं जिनको वो निगल लेते हैं Blade को निगलने के लिए वो juice भी पी लेते हैं जिससे ओर्डियंस को ये यकीन हो जाता है कि टेमपा ने सारे blade निगल लिए लेकिन कुछी देर में टेमपा वो सारे बलेड़ एक धागे से बंदे हुए अपने मुह से निकालने लगते हैं बलेड निगलना पहले एक बहुत मुश्किल काम है अब आप सोच रहाँगे कि टेमपा बलेड निगल कर उसे वापस मुह से कैसे निकालते हैं तो आईए आपको बताते हैं इस ट्रिक का राज, यह ट्रिक करना वैसे तो बहुत मश्किल है, लेकिन टेमपा ने इस ट्रिक को काफी बार प्राक्टस की है, जिसकी वज़ा से वो इसे आसानी से कर लेते हैं, दिर असल टेमपा ब्लेड निगलते नहीं हैं, उसे वो अपने म ब्लेड नजर आएंगे, अब आप सोच रहे होंगे कि अगर सारे ब्लेड ठोक दिये, तो धागे से बंदी हुई, ब्लेड बाहर कैसे निकल रही है, इसका जवाब चुपा है टेमपा के मुव में, टेमपा जादू शुरू करने से पहले ही अपने मुव में नकली ब्लेड का एक पैकेट छुपा के रखते हैं, जो बाद में अपने मुव के बीच लाकर एके करके बाहर निकालते हैं, टेमपा ने इस ट्रिक को काफे बार प्राक्टस किया है, इसलिए आप घर पर कभी ट्राई मत करना, यह ट्रिक सबसे ज्यादा अमेजिंग और बहुत फास्ट क जाने वाली ट्रिक है, इसमें जादूगर कुछी सेकेंड में कई बार अपने कपड़े बदल लेती है, और यह ट्रिक लड़की इतनी तीजी से करती है कि देखने वालों के होश ओड जाएं, सबसे पहले यह लड़की स्टेज पर आती है और देखते ही देखते वो अंदर परदे के पीछे चली जाती है और कुछी सेकेंड में वो कई बार अपने कपड़े बदल लेती है, जिससे देखकर हम सब दंग रह जाते हैं, और आज भी इस जादू का राज किसी को नहीं बता, लेकिन आज हम आपको इस जादू का राज बताने वाले हैं, दरसल दोस्तो हैं, जिसको कई सारे लेयर्स में तबदील किया जाता है, और जादू कर एक साथ ये कई सारे लेयर्स पहन कर ही आता है, इसमें से निकलना बहुत आसान होता है और ये कपड़े वेल्क्रो या फिर हुक की मदद से खुल जाते हैं, जिससा कि आप इस वीडियो में देख रह और इस जादू को करने के लिए काफी फूर्ती और काफी चालाकी की जरद भी पड़ती है, क्योंकि चंद सेकेंड में ही जादूगरों को लोगों को बता लगे बिना ही कपड़े बदलने पड़ते हैं, और फटा-फट उन्हें छुपाना भी पड़ता है, जो इस लड़क होने के साथ-साथ आपको उलजहन में भी डाल सकते हैं, इस ट्रिक में आप देख सकते हैं कि किस तरह एक आदमे पूरी ताकत से अपने सर पर ड्रिल मशीन चला रहा है, हलनकि उसे एक खरूच तक नहीं आती, मानों उसकी बोडी स्टील की बनी हो और उसे कोई फरकी न इस ड्रिल बिट का सिरा नुकीला नहीं होता, वो उपर से सपाथ होता है, जिससे वो जादूगर के शरीट के पार नहीं जा सकते, लेकिन बहुत ही ज्यादा जोर लगाने पर शायद ये उसके शरीर में घुश सकते हैं, इस जादू में दो जादूगर हैं, जो एक स्क्री जादूगर भी बाहर निकाल लेते हैं, तो ये कमाल का जादू आखिर जादूगर कर किस तरीके से करते हैं, इसका ट्रिक हम आपको बता देते हैं, सबसे पहले तो आपको बता दें कि ये स्क्रीन एक नॉर्मल स्क्रीन है, जिसमें पहले से औरेडी रिकॉर्डेड वीडि चलता है कि जादुगर बलून को स्क्रीन के बहुत करीब ले जाता है और फिर वो उस बलून को किसी तरह से फोड़ देता है और उसे समय स्क्रीन पे वो बलून दिखाया भी जाता है और ध्यान से देखने पे वो फूटा हुआ बलून गिरता हुआ दिखाई भी देता है लेकिन दूर से लोगों को ये दिखाई नहीं देता और अब अगर हम स्क्रीन में से छत्रे निकालने वाले किस्से को गौड से देखेंगे तो ये दिखाई भी देता है कि वो छत्रियां पहले से ही उनके हाथ में थी जो कि जादूगरों ने बहुत ही चाला की और तेजी से बाहर निका लि और वो हमें दिखा नहीं जिसे बाद में उन्होंने स्क्रीन के एकदम नज़दीक ले जाकर खोल दिया और अब दोस्तों बारी आती है लड़कियों को स्क्रीन से बाहर निकालने की। जब एक जादुगर बड़ा सा कपड़ा स्क्रीन के सामने लाता है तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि उसी के पीछे से दोनों लड़किया घुज कर नीचे बैठ कर स्टेज पर आती हैं और वो हमें दिखाई नहीं देती और जैसे हैं जादुगर उस बड़े से कपड़े को बहुत कोशिश की लेकिन अगर आप पॉस करके इस वीडियो को देखेंगे तो आपको दूसरी लड़के के पैर भी इस लड़की के पीछे नजर आएंगे लेकिन जब पहली लड़की को उस कपड़े में वापस लपेटते हैं तो दूसरी लड़की फॉरन खड़ी हो जात जादोगर कपड़ा हटा देता है और हमें दोनों लड़कियां दिखाई देती हैं और इस तरह से जादोगर बहुत ही पेचीदा माजिक ट्रिक ये वाली पूरी करते हैं तो क्यों दोस्तों इन मजिशन्स के ट्रिक्स आपको कैसे लगे हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले धन्यवाद